ओम वंद्यगवा मातर मित्रो यूट्यूब चनल श्वाश्टरक्षा से प्रभाप सबका स्वागत करती है मित्रो आज हम बात करते हैं सर्दियों में हमारी त्वच्चा के सबसे बड़े शत्रों के बारे में वो है साबुन साबुन एक ऐसा पदार्थ है जो हर घर में पाया जाता हर घर में इस्तेमाल किया जाता है और स्नान बिना साबुन के तो संभवी नहीं ये लोग ऐसा मानते हैं मित्रो साबुन से स्नान के मैं आपको कुछ बातें बता दूँ साबुन में जो केमिकल होते हैं, कास्टिक, सोडा, सोफ्सलेरी, यूरिया, पता नहीं क्या क्या होता है, ये तो कुछ हम मुझे मालूम है, मैंने आपको उतने बता दिये, ये सारे ही केमिकल आपकी त्वचा के लिए अत्यधिक हानी कारब होते हैं, जब आप इनको त्वचा पर लगाते हैं, तो त्वचा सीधी फट जाती है, अब जो साबुनों का विग्यापन आता है, विग्यापन में एक बात कही जाती है, मुख्यता, जैसे हल्दी का साबुन है, चंदन का साबुन है, दूद मलाई का साबुन है, बदाम का साबुन है, तो यदि आप इन वस्तों को ये साबुन में बताते हैं, उसमें एक प्रतिशवत भी कई बर वो लोग नहीं डागते हैं, तो आप सोचिए, जब आपके साबुन में एक प्रतिशवत भी उसका बताया हुआ मुलतत्व नहीं है, तो उसका असर आपके तचा को क्या मिलेगा? और सबसे बड़ी बात, साबुन फेस, फेस अर्थात फेना, ये वाला फेस नहीं, फेने वाला फेस, जब उसमें फेना है, आप मैंने कुछ साबुनों को देखा है, जिसमें सनान करने के बाद वोग चिकना पन रहा जाता है, पर यदि आप उसके बाद भी तचा को पोँच लेते हैं, जिसमें कुछ फेश वास आदी भी शामिल होते हैं, चाहिए डव है और कौन सा है, क्योंकि मैं इस्तेमाल नहीं करती हूँ, पर कभी हाथ धोने में आग है, तो थोड़ा बहुत पता चल जाता है, तो यदि आप उस सब भी इस्तेमाल करते हैं, आप भलो लिटम यदि बेशन से बेशन को गिला कर लीजिए, उसको तवचा पर लगाईए, और उसके बाद आप उसको थोड़ा सूखने के बाद आप धोड़ा लिए, यदि आप ऐसे भी करते हैं, तो तवचा का चिकनापन खतम होने लगता है, तो साबून में जो केमिकल हो तवचा के च चिकने पन को खतम किया और दूसरे केमिकल से बढ़ा रही है, और आप लोशन क्रीम दिन भर लगाईए, चार छे बर लगाईए सर्दियों में, लेकिन फिर वह सूखा पन या फिर बहुत ज़्यादा पॉइली मैसूस होता है, तो नोहीं आपके लिए आपको अच्छे नह लगते हैं, और यदि आप साबुन को हटा देती हैं, आप निम्भू शेद आदी का इस्तेमाल करती हैं, जो हमने बताया स्नान कैसे किया जाए, हमरी प्लेलिस्ट मुखडा चान का टुकडा में आपको मिल जाएगा, यदि आप उन तरीकों का इस्तेमाल करते हैं स्नान करन मैंने अपनी तोचा पर साबुन नहीं लगाया है, क्योंकि मुझे उसका हाँ, हाथ कभी-कभी धूने पढ़ते हैं, जैसे मुझे जाते हैं, शेहरों में रहते हैं, तो राक इस्तेमाल करने को मिल जाए तो सबसे अची चीज़ होती है, पर वो शेहरों में तो कर नहीं सकत तो इसलिए हमें साबुन से हाँ धोने पड़ते हैं, बस उतने ही हाथ हम दोते हैं साबुन से, उसके अलावा हमारी देहे पर हम कभी साबुन नहीं लगाते हैं, तो यदि आप साबुन लगाते हैं, तो उसके बाद की जो चीज़े हैं, और जब मैं वीडियो बनाने बैट जबकि आप देखें तो मैंने क्रीम रोशन कुछ भी नहीं लगाया है और कभी मैं आपको जाड़ा हुआ तो मैं आपको प्रेक्टिकल करके दिखाऊंगी एक हाथ साबूं से दोंगी एक हाथ निंगुशेद से दोंगी और आप देख लीजिए निटो आप फुद करके जाएगा तो आप यह यह करके देखें आप अपनी त्वचा पर देखिए आपको पस्ट अंतर पता चल जाएगा तो कि बहुत सलल है बहुत सहज है पर हमने हम करते क्या है एक खर्चा करतें फिर दूसरा और लेते हैं और उसके बादेकी चमणी में कुछ रोग आदी लग और सुन्दर रखना चाहते हैं तो साबुन का प्रयोग बंद कर देशिए क्योंकि वह आपकी त्वचा को अत्यधिक नुकसान पहुंचाती है आपको आप हल्दी बेसन और थोड़ी से मलाई उसमें मिलाकर भी आप दूद मिलाकर रिस्तनान कर सकते हैं यदि आपकी त्वच चहरा धोते हैं तो चहरा ड्राई तो नहीं हो जाएगा यदि आपने अपनी तोचा में साबुन नहीं लगाया है साबुन लगाना बंद कर दिया आप वीडियो के विवरण में नियम पालन दिये जाते हैं उनका पालन करते हैं भुजन पानी का नियम पालन करते हैं तो का में आपको स्किन ड्राइ नहीं होगी आपकी तवच्छा सुखी नहीं होगी कोई फरक नहीं पड़ेगा बस आप जरा सी लापरभाही करते हैं यह इती आप साबून से स्प्वाम करते हैं आप दो बार मुह दोएंगे आपकी तवच्छा सुखी हो जाएगी फिर आपको करें तो समस्य नहीं होगी बस इतनी सी बात है ज्यादा कुछ नहीं समझना है कि मैं ज्यादा नामों में नहीं जाती हूं कि नामों को बता क्या कुछ हासिल नहीं है आपको इसके विस्तार नहीं पता यूरिया क्या काम करता है इस आपको पता नहीं है साबुन में जो पढ़ बस उतना ही आपने आपको सही कर लीजिए आपके तोचा में बहुत सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा वीडियो अच्छा लगो तो लाइक करिए और यदि आप यहां से मेरे पहले दर्शक बन रहे हैं तो इस वीडियो के विवरन के वीडियो अवश्य देखिए और उनको देखने के बाद कोई शंका बचती है तो आप मुझे संपर कर सकते हैं उन वीडियो में मैंने अपना नमबर दे रखा है धन्यवाद वंदे मात्रम